हेलो नमस्कार, जय हिंद। आरआरबी railway भर्ती में एएलपी के प्रोसेस में थोड़ा सा चेंज किया गया है और इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। इसके बारे में क्या प्रोसेस चेंज हुआ है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या जारी हुआ है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देते हैं। तो आप Video में बने रहें और अगर Video अच्छा लगे तो शेयर कर दें, Video को लाइक कर दें तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video सबसे पहले आपको मिलती रहे। ये नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है, government of India, ministry of railways, railway की बोर्ड की तरफ से नोटिस है। कोरी कोड नंबर para 5.0 and para 5.2 of the details C N एक दो हज़ार चौबीस, जो सी ई एन एक दो हज़ार चौबीस जो पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे पोस्ट जो है कि आई है एल पी के लिए, उसके बारे में है। और उसके बारे में पॉइंट फाइव, पैरा 5.0 और पैरा 5.2 में संशोधन करने का प्रावधान। पैरा 5.0 और पैरा 5.2 क्या है पहले उसको दिखा देते हैं, उसके बाद बताते हैं उसमें क्या संशोधन हुआ है। देखिए ये है पैरा फाइव, पैरा फाइव, <clears throat> ये है पैरा 5.0। पैरा 5.0 कहता है एक सात दो हज़ार चौबीस को आयु सीमा 18 से 30 वर्ष होनी चाहिए, ऐसा पैरा 5 कहता है। और पैरा, पैरा फाइव, 5.2 कहता है उम्मीदवारों की जन्मतिथि नीचे गए तालिका के बीच होनी चाहिए, यानी कि 18 से 30 के कहाँ से होनी चाहिए, दो सात उन्नीस सौ चौरानवे से एक सात दो हज़ार छः के बीच होनी चाहिए। हालांकि ये दोनों डेट इंक्लूडेड है। ये यू आर और O W B, O W, E W S के लिए, ओ बी सी के लिए दो सात इक्यानवे से एक सात दो हज़ार छः के बीच होनी चाहिए और एस सी एस टी के लिए दो सात उन्नीस सौ नवासी से एक सात दो हज़ार छः के बीच होनी चाहिए। ये सभी डेट इसमें इंक्लूडेड है। ये पैरा 5.2 कहता है। देखिए ये है पैरा 5.0 और पैरा 5.2 में संशोधन। संशोधन क्या कहता है, 5.2 में संशोधन ये क्या कहता है, अपर एज लिमिट में three years, three years over and above describe upper age limit. Upper age limit में 3 वर्ष की छूट आपको दी जाती है सी एन दो एक दो हज़ार चौबीस में, यानी कि ए एल पी छप्पन सौ छियानवे वाली vacancy में। According to the para 5.0 and para 5.2 details have been revise and enter. देखिए इसके बारे में ये कहता है एज लिमिट जो है एक सात दो हज़ार चौबीस को 18 से 30 दी गई है। अभी हमने 5.0 दिखाया, उसमें कहा गया है एक सात दो हज़ार चौबीस को 18 से 30 होगी। वो कहता है कि 18 से 30 नहीं, अब 18 से 33 होगी, यानी कि 3 वर्ष की छूट आपको दे दी गई है कोविड नाइन्टीन के कारण। बीच में कोविड नाइन्टीन जो आया था उसके कारण 3 वर्ष की छूट दे दी गई है एक इसमें, तो 18 से 30 नहीं, 18 से 33 होगी एज लिमिट। जो डेट ऑफ बर्थ जो डेट बता रहा था, जो 5.2 का बता रहा था, तो 5.2 के बारे में ये किस प्रकार से बता रहा है।
फाइव पॉइंट टू के बारे में बारे में बता रहा है कि अठारह से तैंतीस वर्ष जो है होनी चाहिए upper limit of date of birth और lower limit of date of birth. इस किस प्रकार से, हालांकि ये दोनों डेट सब कुछ डेट जो है इंक्लूडेड होंगे इसमें। यू आर और ई डब्ल्यू एस के लिए दो सात उसकी जन्मतिथि, कैंडिडेट की जन्मतिथि दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे से एक सात दो हज़ार छः के बीच होना चाहिए यू आर और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। ओ बी सी के नॉन क्रीमी लेयर कैंडिडेट के लिए दो सात उन्नीस सौ अट्ठासी से एक सात दो हज़ार छः के बीच होनी चाहिए और S C S T candidate के लिए दो सात उन्नीस सौ छियासी से एक सात दो हज़ार छः के बीच डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हालांकि ये सभी डेट इंक्लूडेड हैं इसमें। तो बस यही यही न्यूज है, यानी कि डेट में चेंज कर किया गया है इसमें। प्रोसेस में, ये प्रोसेस में जो है डेट जो इनके प्रोसेस में जो डेट शामिल है तो उस डेट में थोड़ा सा चेंज किया गया है। डेट ऑफ बर्थ जो है यानी कि एज लिमिट में चेंज किया गया है और आपको तीन वर्ष की एज लिमिट में छूट दी गई है सभी को। तो ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो शेयर कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलते रहे। धन्यवाद।